ओतौके लोग हमरा बतेलकै जे शादी होइवला छै ई लड़का हमरा शादी करने रहै।
तो ससुराल में जब जिस समय तुमको इस लड़का से मिला नहीं हुआ तो इसके घर पे रहती थी तुम?
नहि ई पहिले हम अपना ससुरारिमे रहै रहियै पहिलुका ससुरारिमे। ई हमरासँ शादी करलकै भागि गेलै बाहर।
हाँ। हाँ।
सम्पर्क रहै पाँच छओ साल पहिलेसँ।
हाँ।
हँ।
तो ई तोरा कतऽ राखैत रहो एकरा से बाल बच्चा भेलो तोरा?
बाल बच्चा भेलै हम एतहि रहै रहियै पहिलुकबे घरवला लए।
तो ओतहि आबैत रहो?
हँ ओतहि आबै रहै।
ओही में बाल बच्चा भेलो?
हँ।
तऽ पहिलुका घरवाला के मालूम रही सब बात सब?
हँ सब मालूम छै।
तो ओ छोड़ि देलको तोरा?
हँ ओ छोड़ि देलकै।
कहाँ आए थे?
शादी में आए
किसका शादी?
मेरा शादी
कहाँ पे लगा था शादी?
मजरबा में
ओ तो काहे शादी हुआ?
नहीं हुआ।
काहे नहीं हुआ?
वो दूसरा लेडीज़ आ गया, बोल रहा कि मेरे साथ शादी किया हुआ इस लड़का का।
तो किए थे उस लड़की से तुम शादी?
नहीं नहीं किया नहीं किए थे।
प्यार करते थे उससे? नहीं करते थे?
नहीं।
हाँ, फ़ोटो वोटो भी जो दिखा रही है।
वो फ़ोटो दिखा रही भौजाई का रिश्ता था उधर।
ये मामला जितना संगीन है उतना ही सनसनीखेज भी है। आपने प्रेमिका महिला को पहले सुन लिया और उसके बाद प्रेमी लड़के की भी बात सुन ली। अब आपको बताते हैं कि पूरा माजरा क्या है। जो महिला ये कह रही है कि शादी करने वाला दूल्हा उसका प्रेमी है, दरअसल वो उसका प्रेमी है, लेकिन प्रेमी लड़के ने साफ तौर पर कह दिया कि वह उसके साथ भाभी का रिश्ता था और इस तरह से उसका और उस महिला का दोनों के बीच में कोई प्रेम संबंध नहीं है। दरअसल सुपौल के राघोपुर थाना के हुलास गांव का मामला तब लोगों के बीच चर्चा का सबब बन गया जब एक विवाहिता को प्रेम जाल में फंसाकर उसे गुपचुप शादी रचाने के बाद प्रेमी दोबारा शादी करने के लिए दुल्हन के घर बारात लेकर पहुंच गया और एन वक्त पर शादीशुदा प्रेमिका भी पहुंच गई। बस क्या था, शादी के मंडप में एक विवाहित प्रेमिका को देखकर सभी भौचक रह गए। प्रेमिका ने भरी महफिल में कह दिया कि सेहरा बांधे जो युवक दूल्हा बना है वह उसका आशिक ही नहीं बल्कि उसके एक बच्चे का बाप भी है। शादी के महफिल में प्रेमिका की बात सुनकर बारात सहित घरवालों के पैर तले जमीन खिसक गई और तत्काल शादी को रोक दिया गया। तब जाकर प्रेमिका ने प्रेमी युवक की प्रेम कहानी की सारी घटनाएं बारी बारी से सार्वजनिक कर दिया। यह घटना सुपौल के त्रिवेणीगंज थाना क्षेत्र का है, जब शादी करने आए युवक और उसके भाई और पिता को लोगों ने बंधक बना लिया।
शादीके छओ महीना भए गेलै आ सम्पर्क रहै पाँच छओ साल पहिलेसँ।
और तुम्हारा शादी पहले कहाँ हुआ था?
हुलासेमे।
किससे हुआ था?
सुरेश यादव से।
वार्ड नंबर उसका वार्ड नंबर भी मालूम है तुमको?
वार्ड नंबर छओ।
तो उसको छोड़ दिए थे तुम?
हाँ ओ एना एना बात भेलै तऽ ओ लड़का जे छै छोड़ि देलकै हमरा।
उससे उस घर से तुमको कितना बच्चा है?
ओहि घरमे तीन बच्चा छै एक लड़का एक लड़की।
वो तो दो ही बच्चा न हुआ?
हाँ।
तो वो दोनों बच्चा कहाँ है?
ओ अपना पप्पा लग छै।
हाँ, इससे जो शादी हुआ इससे कितना बच्चा है तुमको?
एक बच्चा।
कौन सी है लड़का है कि लड़की है?
लड़की।
सुपौल के त्रिवेणीगंज थाना क्षेत्र निवासी इस महिला की पहली शादी पाँच साल पहले राघोपुर थाना क्षेत्र के हुलास गांव के सुरेश यादव से हुई थी। सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। इसी बीच महिला की आशिकी गांव के ही अरुण शाह नामक लड़के से शुरू हो गई। इसके बाद महिला से अरुण शाह मिलने लगा। जब महिला का पति काम के सिलसिले में बाहर जाता था तब दोनों का मिलने का सिलसिला बदस्तूर जारी रहा और इस बीच महिला दो बच्चों की मां भी बन गई, पर उसकी आशिकी कम नहीं हुई। और यह बात जब महिला के पति सुरेश यादव को हुई तो उसने महिला को वापस उसके नैहर भेज दिया, जहां दोनों प्रेमी युगल आसानी से मिलते रहे। इसी बीच दोनों ने शादी भी कर ली और महिला अपने पहले पति के घर लौट आई, पर इसी बीच प्रेमी से महिला को तीसरा बच्चा भी हो गया। महिला की दोबारा शादी के बाद जब पति को पता चली तो उसने महिला को अपने घर से निकाल दिया। इसी बीच जब महिला प्रेमी के साथ रहने का दबाव बनाई तो प्रेमी अरुण शाह उसे छोड़कर बाहर भाग गया और महिला प्रेमी का इंतजार करने लगी। इसी बीच प्रेमी के पिता ने बेटे की शादी तय कर दी और इसकी जानकारी जैसे ही प्रेमिका महिला को हुई, वह लड़की वालों को अपनी शादी की जानकारी दे दी तो शादी टूट गई। इसके बाद लड़के के पिता ने शादी इलाके से दूर तय की और लड़का दूल्हा बनकर दुल्हन लाने पहुंचा कि प्रेमिका महिला यहां भी पहुंच गई और शादी रुकवा दी।
क्या नाम है जी?
अरुण कुमार।
घर?
हुलास।
वार्ड नंबर?
नौ।
थाना?
राघोपुर।
ये बगल में तुम्हारा कौन है?
मेरा भाई है।
क्या नाम है इसका?
कपिल देव कुमार।
कहाँ आए थे?
शादी में आए।
किसका शादी?
मेरा शादी।
कहाँ पे लगा था शादी?
मजरबा में।
ओ तो काहे शादी हुआ?
नहीं हुआ।
काहे नहीं हुआ?
वो दूसरा लेडीज आ गया, बोल रहा कि मेरे साथ शादी किया हुआ इस लड़का का।
आरोप है कि शादी में अरुण के परिजन ने तिलक की राशि ली और शादी की तैयारी में भी लाखों रुपए खर्च हुए थे। लिहाजा लड़की वालों ने प्रेमी दूल्हा बने अरुण और उसके पिता और भाई को रोक लिया।
जबकि बारात में आए लोग चुपके से निकल गए। इसके बाद गांव वालों ने पंचायत शुरू किया और प्रेमी से दुल्हा बने अरुण के पिता से तिलक की राशि के साथ-साथ शादी का खर्च भी वसूल लिया। उसके बाद ही इन लोगों को जाने दिया।
तोहर बेटा जब दोसर से लड़की से प्रेम करैत रहत ओकर तो केना चोरा नुका के बियाह करैत रहत तू?
सर ई बात हम पहिने नहि जानैत रहियै लेकिन आब जानलियै तऽ हम परिणाम भोगै छी।
हाँ। परिणाम भोगै छै। तऽ एक बताउ कते तिलक देलकर तोरा?
सर एक लाख।
एक लाख नगद।
जी।
आ सामान?
सामान गछने रहै लेकिन देलकै नहि।
एक लाख नगदे टा देलक।
जी।
जेवर तेवर?
नहि जेवर तेवर कुछ नहि।
तऽ की करबह एकरा वापस करबह?
वापस करबै ने।
आ ई लड़की के के रखतै? जे लड़की कहि रहल छै कि हमर एकरा से तोहर बेटा से ओकरा बालो बच्चा छै के रखतै ओकरा?
सर सर वही लड़की गप करै छियै?
हाँ?
ओ कहा तऽ चोरा नुका के की केलकै नहि केलकै सर तऽ ओहि लड़की
तो ओ लड़की के पुतोह मानबह ने तू हो?
ओहि लड़कीके हम पुतोहु केना मानबै सर?
तऽ बालो बच्चा तऽ तोहर छ पोतो छ।
तऽ छै तऽ सर हमर समाज छै ने समाज जे डिसीजन देतै ने हमरा समाजमे।
हालांकि इस पूरे मामले में लड़की और लड़की का प्रेमी और लड़की के पिता के बयान सुन के ये साफ जाहिर होता है कि इस पूरे मामले की जो पेचीदगी है वह साफ है कि गांव में किसी विवाहित महिला से प्रेम करने के बाद उसको झांसा देकर शादी कर लिया और फिर उसको अलग कर दिया और नई दुल्हन की तलाश में लड़का निकल गया। बहरहाल इस पूरे मामले को जानने के बाद इतना तो साफ है कि इस तरह के झांसे में जो भी महिला आती है वह अपने परिवार को भी खो देती है। खुलासा के लिए सुपौल से सुभाष चंद्रा की ये खास रिपोर्ट।